जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लिए लेके आए हैं एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन से डिफरेंसेस। यहाँ पे हम लोग डिफरेंशिएट करेंगे दो ऑर्गेनिक कंपाउंड को, दो एल्कीन को। यहाँ पे आपको वो केमिकल रिएक्शंस मेंशन करने पड़ेंगे जिनकी हेल्प से आप But-1-ene और But-2-ene को डिफरेंशिएट कर सके। तो आइए उनको देखते हैं हम। यहाँ पे हमने दो कॉलम मेंटेन कर लिए हैं। पहला कॉलम लेफ्ट साइड पे But-1-ene के लिए लिया हुआ है, राइट साइड पे दूसरा कॉलम But-2-ene के लिए लिया हुआ है। पहली रिएक्शन रहेगी ऑन ओजोनोलिसिस। तो यहाँ पे हम लोग दोनों एल्कीन का ओजोनोलिसिस करेंगे। यहाँ पे एक चीज और ध्यान रखिएगा, ओजोनोलिसिस रिएक्शन जो होती है इसकी हेल्प से आप किसी भी एल्कीन में डबल बॉन्ड की पोजीशन को भी डिटरमाइन कर सकते हैं। मतलब अगर कोई पूछता है कि भाई किसी एक सिंपल सा क्वेश्चन पूछता है कोई आपसे कि भाई कैसे आप एल्कीन में डबल बॉन्ड की पोजीशन को सिचुएट करेंगे, लोकेट करेंगे, तो वहां पे आपको ये रिएक्शन मेंशन करना है कि by means of ozonolysis we can locate the position of double bond in any organic compound. यानी किसी भी एल्कीन में अगर आपको डबल बॉन्ड की पोजीशन को बताना है तो उसके लिए ओजोनोलिसिस एक बेहतर ऑप्शन है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लेफ्ट और राइट में हम लोग ने तैयारी करके रखी हुई है। यहाँ पे ये लिया हुआ है But-1-ene और राइट में लिया हुआ है But-2-ene। यहाँ पे हम लोग करा रहे हैं रिडक्टिव ओजोनोलिसिस। इसको रिडक्टिव ओजोनोलिसिस भी बोलते हैं। पहले स्टेप में मोलो ओजोनाइड बनता है ओजोन के साथ रिएक्शन करके, C H two C L two यहाँ पे सोलवेंट होता है जी, इसका कोई रोल नहीं होगा। और दूसरे स्टेप में होता है रिडक्टिव क्लीवेज, जिंक और वाटर जो होता है वो जो, आ, तीन ऑक्सीजन एटम जुड़ने के बाद जो यहाँ पे मोलो ओजोनाइड रिंग बनेगी उसको क्लीव कर देता है। अब इतनी सारी मैकेनिज्म जो मैंने डिस्कस करी है, हो सकता है कुछ बच्चों को समझ में आया हो, लेकिन अधिकतर बच्चों को नहीं आता है। अब हम लोग बात करते हैं सर, यहाँ पे हम लोग कोई मैकेनिज्म डिस्कस नहीं करेंगे, हम लोग यहाँ पे सिंपल सी वो ट्रिकोलॉजी, वो ट्रिक की बात करेंगे जिससे हमारा क्वेश्चन तुरंत बन जाए और नंबर आए फुल हमारे। ठीक है जी, तो आइए हम लोग ट्रिक से जाते हैं। तो जब भी आप यहाँ पे ओजोनोलिसिस करेंगे किसी भी कंपाउंड का, तो वहां पे सिंपली आपको कार्बन कार्बन के बीच का डबल बॉन्ड ब्रेक कर देना है। क्लियर हुआ? और जो यहां पे दोनों कार्बन अलग हुए हैं डबल बॉन्ड टूटने के बाद, वहां पर आपको ऑक्सीजन को जोड़ देना है कार्बन के साथ। ठीक है जी, तो अब देखिए यहां पे बना क्या, पहले लेफ्ट से लेते हैं फ्रेगमेंट जो टूटा हमारा, तो ये देखिए क्या बना, सी एच थ्री, जी हाँ सी एच टू, और ये देखिए क्या बना, सी एच ओ। तो ये जो कंपाउंड बना है इसका नाम अगर बात करें तो नाम होगा प्रोपेनल। ठीक है जी, इसका नाम होता है प्रोपेनल। क्लियर हुआ?
और यहाँ पे दूसरा कंपाउंड जो बनेगा यहाँ पे उसकी भी बात कर लेते हैं। तो सर यहाँ पे देखिए सी एच टू ओ, यानी कि सी एच टू ओ को अगर मैं यहाँ पे इसका लिखता हूं फॉर्मूला, तो ये हमारा होता है formaldehyde. C H two O condense form में भी लिखा जाता है, लेकिन ये रेयर होता है, लिखा, लिखते हैं ऐसे। तो यहाँ पे आपको क्लियर हुआ, अगर But-1-ene आपके साथ एक किसी मिक्सचर में But-1-ene और But-2-ene लिया हुआ है, तो वहां पर अगर But-1-ene होगा तो वो ओजोनोलिसिस करने से आपको दो तरह के एल्डिहाइड देगा, एक आपका प्रोपेनल होगा तो दूसरा आपका जी हाँ मिथेनल या फॉर्मेल्डिहाइड होगा। क्या ये क्लियर है आपको? अब बात करते हैं But-2-ene की। तो यहाँ पे But-2-ene में तरीका वही है जी जो आपको बताया था। तरीके में क्या करना है, आपको डबल बॉन्ड को ब्रेक कर देना है, सिंपली मैकेनिज्म नहीं ट्रिक की बात करते हैं। और आपको यहाँ पे दो ओ एटम कंबाइन करने हैं, दोनों उन कार्बन पे जिनके बीच का डबल बॉन्ड टूटा है। टूटने के बाद जो बनेगा उसको जरा एज्यूम करिए क्या बनेगा। लेफ्ट साइड से लेते हैं C H three C H O, लिख देता हूं मैं यहाँ पे C H three C H O, ठीक है जी। और राइट से देखिए क्या बनेगा, C H three C H O. तो यहाँ पे दो मोल आपको मिलेंगे सर, दोनों एल्डिहाइड जो है वो सेम होंगे और उसका नाम होगा इथेनल। तो पहली रिएक्शन से तो आपने डिफ्रेंशिएट कर दिया कि आपके जो एल्कीन है दोनों एल्कीन सेम रिएक्शन करते हैं लेकिन प्रोडक्ट अलग अलग देते हैं। तो ये हमारा पहला डिफ्रेंशिएटिंग पॉइंट हो गया कि ओजोनोलिसिस करके हम लोग But-1-ene को But-2-ene से अलग कर सकते हैं। अब बात करते हैं सेकंड रिएक्शन की, जो इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में डिफरेंट फॉर्म में आती है, तो उसकी बात कर लेते हैं जी। और वो रहेगा ऑक्सीडेशन बाय हॉट KMnO4। तो हम लोगों को करना क्या है, यहाँ पे But-1-ene का और But-2-ene का हॉट KMnO4 के साथ रिएक्शन कराना है, मींस KMnO4 solution लेना है और उसके साथ एल्कीन को But-1-ene को और ब्यूटीन को गर्म करना है। तो देखिए यहाँ पे कंडीशन क्लियर है, यहाँ पे लिखा हुआ But-1-ene KMnO4 solution है, हीट कर रहे हैं सर। हीटिंग जो होती है it is simply boiling, refluxing होती है। यहाँ पे मोर देन 100 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रहता है, 373 से लेके 383 केल्विन रहता है। स्ट्रांगली बॉयल करते हैं और जब बॉयल करेंगे तो यहाँ पर ऑक्सीडेशन होगा, क्योंकि आप जानते हैं KMnO4 is known as well oxidising agent. Different compounds को, डिफरेंट ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को ऑक्सीडाइज करने के काम आता है। अब यहाँ पे एक चीज है, ट्रिकोलॉजी की बात करें तो मैंने यहाँ पे 4 मोल नेसेंट ऑक्सीजन लिया हुआ है, देख रहे हैं आप यहाँ पे 4 ओ एटम है, ऊपर वाले रिएक्शन में हमने 2 एटम लिए थे। ये ट्रिक आपको पकड़ के रखनी है, कोई भी क्वेश्चन आए बच के नहीं जाएगा। तो अगर आप किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड को हॉट KMnO4 के साथ ट्रीट कर रहे हैं या KMnO4 के साथ गर्म कर रहे हैं, रिफ्लेक्स कर रहे हैं, तो सर डबल बॉन्ड को तोड़ दीजिए, तो एल्कीन का डबल बॉन्ड टूटेगा। तो यहाँ पे एक ऑक्सीजन यहाँ पे रखिए, एक ऑक्सीजन यहाँ पे रखिए। अब अगर सिंपली मैं थोड़ी सी मैकेनिज्म की बात करूं तो ये रिएक्शन दो स्टेप में होती है। पहले स्टेप से जरा एज्यूम करिए, जो ऊपर बना था वही बनेगा, यानी एल्डिहाइड बनेंगे दो, और यहां पे दो एल्डिहाइड जो बनेंगे उसकी अगर बात करें तो एक होगा C S three C H two C H O propanal और दूसरा होगा सी एच टू बोले तो मिथेनल। लेकिन यहां पे मैंने बोला ना रिएक्शन की कंडीशन जो होती है विगरस होती है, काफी स्ट्रॉन्ग कंडीशंस होती हैं, और जैसे ही आपका एल्डिहाइड बन जाता है, aldehyde is more prone to further oxidise. Aldehyde बहुत जल्दी ऑक्सीडाइज होता है जी और तुरंत कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। तो आपको करना क्या है, फिर से सुनिए, यहां पे हम लोग बात करेंगे फाइनल प्रोडक्ट की, मैकेनिज्म की बात नहीं करूंगा, सिर्फ ट्रिकोलॉजी की बात करूंगा। आप यहां पे एक साथ पहले डबल बॉन्ड तोड़िए, डबल बॉन्ड तोड़ने के बाद ये चारों ओ एटम एक साथ यूज कीजिए। ये देखिए मैं यहां पे दो ओ लिख रहा हूं, यहां पे दो ओ लिख रहा हूं, और आपको ये कार्बन के साथ जोड़ देने हैं। तो देखिए क्या बनेगा final product, C S three C S two और सर देखिए सी ओ ओ एच, जरा देखिए क्या बना, सी ओ ओ एच, क्लियर है। और यहां पे दूसरे प्रोडक्ट की अगर बात करें तो वो भी देख लीजिए। तो यहां पे दूसरा जो बनेगा वो क्या होगा, C H two O methanal था, तो इसका कार्बोक्सिलिक एसिड क्या होगा, एच सी ओ ओ एच। क्या ये क्लियर है आपको? अब अगर यहां पे एग्जाम में ऐसे दिया है तब तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये कंपाउंड तो आप जानते हैं, ये होता है आपका प्रोपेनोइक एसिड, ठीक है जी। और इसका अगर हम लोग नाम की बात करें तो ये होगा आपका मिथेनोइक एसिड, ठीक है जी। लेकिन एक दिक्कत ये होती है कि मिथेनोइक एसिड जो होता है ये मोर रिएक्टिंग कार्बोक्सिलिक एसिड होता है, और जैसी की कंडीशन आपने ऊपर मेंटेन की हुई है तो उस कंडीशन में ये लेस स्टेबल हो जाता है और फर्दर ब्रेक डाउन होके आपको सी ओ टू और वाटर दे देता है। तो अगर कहीं पर फिल इन द ब्लैंक्स में या ऐसी कंडीशन देके बोले कि बताओ प्रोडक्ट क्या बनेगा, तो वहां पे आप ध्यान रखिएगा दो प्रोडक्ट बनेंगे C S three C H two C O H या फॉर्मिक एसिड, और अगर ये नहीं दिया है तो हो सकता है आपको प्रोपेनोइक एसिड सी ओ टू और water they. That will be more appropriate answer, ये बिल्कुल सही आंसर होता है जी। अब इधर आते हैं तो इधर ट्रिक की बात करें, आपको करना कुछ नहीं है, यहाँ पे ये बॉन्ड डबल बॉन्ड तोड़ देना है। जब भी किसी एल्कीन को आप K M N O four solution के साथ हीट करेंगे तब ये ट्रिक यूज करेंगे और एक साथ चारों ओ एटम यूज करेंगे जी। ये देखिए मैंने यहाँ पे दो इधर दो इधर लिख दिया। अब थोड़ा जोड़ेंगे तो आपको आंसर दिखाई पड़ रहा होगा, आप तो मास्टर हो गए हैं जी। बताइए क्या बनेगा, C S three C O O H, ठीक है जी। इधर से बात कीजिए C H three C O O H. अरे सर कार्बोक्सिलिक एसिड कितने मोल बनेंगे? दो मोल बनेंगे। क्या ये क्लियर है आपको? तो यहां पे आपको मिला एथेनोइक एसिड। अब जल्दी से इन दोनों कॉलम को, दोनों रिएक्शन को आप जरा समराइज कर लीजिए, कंसाइज कर लीजिए, ध्यान कर लीजिए। तो देखिए पहले स्टेप में ओजोनोलिसिस करते हैं But-1-ene का, तो आपको दो एल्डिहाइड मिलते हैं, लेकिन But-2-ene का ओजोनोलिसिस करते हैं तो केवल एक ही एल्डिहाइड बनता है, एथेनल। अब दूसरी रिएक्शन की बात करेंगे, But-1-ene को आप KMnO4 के साथ हीट करते हैं तो वहां पे आपको मिलेगा प्रोपेनोइक एसिड, CO2 और वाटर, जबकि आपका But-2-ene आपको देगा केवल एथेनोइक एसिड। क्या ये क्लियर है आपको? तो बच्चों ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने जाना But-1-ene को But-2-ene से आप कैसे अलग करेंगे। क्लियर हुआ होगा। कुछ लोगों की रिक्वेस्ट आई थी, उन्हीं की रिक्वेस्ट पे ये वीडियो है, क्योंकि यूट्यूब के ऊपर कहीं भी आपको But-1-ene और But-2-ene में डिफरेंशिएशन नहीं मिल रहा है, अंतर नहीं मिल रहा है, बच्चे परेशान हो रहे, सब बनाइए बनाइए, सिर्फ और सिर्फ उनके लिए नहीं सबके लिए बनाया है जी। Thanks for watching.